So hey guys, welcome to banking 101 tips. मेरा नाम है विक्रमादित्य और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आपके घर में किसी की डेथ हो जाती है और उनके अकाउंट में जो भी अमाउंट है अगर आपको उसे क्लेम करना है बट उनके अकाउंट में उन्होंने नॉमिनी नहीं रखा है, तो इस केस में आप वो पैसे किस तरह से क्लेम कर सकते हैं। तो ये जो प्रोसेस है ये काफ़ी बड़ी है। तो मैं वीडियो शुरू करने के पहले सबसे पहले तो आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे सेकंड चैनल जो विक्रमादित्य व्लॉग चैनल है अगर उसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करके रखिए, और अगर कर लिया है तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। कई सारे लोगों को ये चीज़ पता नहीं होती है कि अगर डेथ हो जाती है तो उसके बाद उनके अकाउंट में से पैसे किस तरह से निकालने हैं जिनकी डेथ हुई है। तो ये आप डायरेक्टली बैंक में जाके खुद तो स्लिप भर के पैसे नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि जिसका अकाउंट है उसके अलावा दूसरे को पैसा मिलता नहीं है। मगर उनकी डेथ हो गई है तो उस केस में आप क्या करोगे? और इस केस में अगर उनके अकाउंट में कोई नॉमिनी नहीं है तो ये जो काम है ये और भी ज़्यादा हार्ड हो जाता है, क्योंकि आपको एक तो नॉलेज नहीं होता है कि किस तरह से क्लेम करना है, और जब आप बैंक में पूछते हो तो जिस तरह से वहाँ पर बैंक एम्प्लॉय आपको बताते हैं इतनी भीड़ में आपको समझ में नहीं आता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपको डेथ क्लेम के लिए पूछना है, डेथ अगर आपको डेथ क्लेम करना है, डिसीज क्लेम जो अप्लाई प्रोसेस करना है, तो उसके लिए ये तो एक तो सबसे पहले ये वीडियो आप शुरू से लेके एंड तक पूरा देखिए, ठीक है। अगर आपको ये फिर भी समझ में नहीं आता तो बैंक एम्प्लॉय से आप जाके पूछ सकते हो, ठीक है। तो ये वीडियो मैं दो पार्ट में बताने वाला हूँ, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा जो पार्ट है वो होता है डॉक्यूमेंटेशन। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लगते हैं अगर आपके जो डिसीज़ है, मतलब जिनकी डेथ हुई है, उनके अकाउंट में अगर कोई भी नॉमिनी नहीं है तो ये बहुत बड़ा मतलब टेंशन वाला काम हो जाता है, क्योंकि उसके लिए फिर आपको एफिडेविट वगैरह बनवाना पड़ता है, इंडेमनिटी वगैरह बनाना पड़ता है। तो ये स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, दो तरह के इसमें केसेस सिनेरियो है। अगर जो जिनकी डेथ हुई है उनके अकाउंट में पाँच लाख रुपए से कम अगर अमाउंट है तो उसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, और अगर पाँच लाख से ज़्यादा अगर अमाउंट है तो उसमें एक दो डॉक्यूमेंट एडिशनल और बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो जो पाँच लाख रुपए तक का अगर उनके अकाउंट में अमाउंट है तो उसके लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट बैंक में जमा करने पड़ेंगे। पहले हम डॉक्यूमेंटेशन पार्ट देख लेते हैं, फॉर्म कैसे भरना है वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहला क्लेम फॉर्म। क्लेम फॉर्म जो है वो ये लंबा चौड़ा क्लेम फॉर्म है, आठ दस पेजेस का, ज़्यादा ही पेजेस है। तो ये बहुत बड़ा सा क्लेम फॉर्म है जिसमें कुछ फॉर्मेट भी दिए हैं जो आपको एफिडेविट बनवाने पड़ते हैं उसके फॉर्मेट है इसमें, तो जिसकी वजह से इसका साइज़ बहुत बड़ा हो गया है। वैसे ज़्यादा कुछ इसमें भरना होता नहीं है, बट इतना बड़ा फॉर्म देके लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट देखेंगे कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको बैंक में सबमिट करने होते हैं। सबसे पहले हो गया क्लेम फॉर्म। सेकंड है पासबुक, जिनकी डेथ हुई है उनका पासबुक लगेगा, वो आपको सबमिट करना होता है। थर्ड है डेथ सर्टिफिकेट, मतलब जिनकी डेथ हुई है उनका जो भी जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है या फिर अपने जो नगर परिषद वगैरह है वहाँ का डेथ सर्टिफिकेट लगता है, ठीक है। जो भी लोकेलिटी में आप आते हो उस हिसाब से वहाँ का डेथ सर्टिफिकेट लगेगा। उसके बाद जितने भी लीगल हेयर्स है, मतलब जितने भी वारस हैं उनके, तो उनका लीगल हेयर सर्टिफिकेट कहते हैं उसे। मतलब जैसे अगर फादर की डेथ हो गई तो उनके लीगल हेयर कौन कौन हो गए, उनकी वाइफ मतलब आपकी मम्मी, आप, आपके अगर कोई भाई बहन है तो, तो ये सब हो गए लीगल हेयर। तो एक लीगल हेयर का सर्टिफिकेट जो है वो लगता है। सर्टिफिकेट कहाँ से बनेगा आपका, जो भी सेतु वगैरह है, तहसील वगैरह है, वहाँ से ये लीगल हेयर का आपको सर्टिफिकेट बनाना पड़ता है। ये लीगल हेयर का सर्टिफिकेट किस तरह से बनाना है उसका फॉर्मेट होता है जो आपको इसमें मिलता है। उसके बाद इंडिमनिटी, मतलब जो क्लेम करने वाला है तो उसके, उसका जो इंडिमनिटी एक बॉन्ड बनवाना पड़ता है दो सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पे। ये आप ध्यान में रखिए, आपको दो सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पे एक इंडिमनिटी बनाना पड़ता है क्लेमेंट के नाम से। इसका पूरा फॉर्मेट आपके जो फॉर्म है जो हम आगे वीडियो में देखने वाले हैं उसमें दिया गया है। तो वो फॉर्मेट का दो सौ के स्टैम्प पेपर पे इंडिमनिटी पूरा बनवाना है क्लेमेंट के नाम से, मतलब जो क्लेम करने वाला है, मतलब जितने भी लोग हैं आप लीगल हेयर चार पांच लोग, उसमें से किसी एक को आपको चूज़ करना पड़ेगा कि इन्हें जितने भी अमाउंट है इनके अकाउंट में डाल दीजिए करके, तो वो जो वो हो जाता है क्लेमेंट। तो मतलब जैसे जैसे आपकी पिताजी की डेथ हो गई तो आपने क्या किया, सब भाई बहनों ने मिलके कहा कि हमारी मा, माता जी के अकाउंट में वो पैसे डाल दीजिए उनके, तो वो माता जी हो गई क्लेमेंट, ठीक है। तो ये आपको दो सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पर बनाना है, मगर इसको आपको नोटरी नहीं करना है, ठीक है। ये बात आप समझ लीजिए, इसको आपको नोटरी नहीं करना है, इसको बीएम के सामने आपको सिग्नेचर करना होता है इस पर, ठीक है, इसको नोटरी नहीं करना है। तीसरा हो गया डिस्क्लेमर। डिस्क्लेमर का मतलब होता है कि आप जो आप हो, आपके भाई बहन हैं, ये डिस्क्लेम कर रहे हैं, मतलब ये कह रहे हैं कि ये जो, जो भी जितने भी हम भाई बहन हैं, हमको ये पैसे नहीं चाहिए, आप हमारी माताजी के अकाउंट में ये पैसे डाल दीजिए। तो इसको कहता कहा जाता है डिस्क्लेमर, मतलब आप क्लेम नहीं कर रहे हो। तो ये समझ लीजिए कि क्लेम करना और डिस्क्लेम करना उसका अपोजिट। तो क्लेम यहाँ पे कौन कर रहा है, आपकी माताजी, और आप कह रहे हो कि हम डिस्क्लेम कर रहे हैं, हम हमें पैसे नहीं चाहिए, आप हमारी माताजी के अकाउंट में डाल दीजिए पैसे, ये उसका मतलब होता है। तो ये जो होता है, ये इसमें आपको सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पे नोटरी करना पड़ता है, ठीक है। तो ये नोटरी होगा इन फ्रंट ऑफ कोर्ट या फिर कोर्ट ने जो भी अपॉइंट करके रखे गए हैं, जो भी नोटरी के ऑफिसेज, वहाँ पे आप जाके सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पे नोटरी कर लोगे। इसमें बाकी के जितने भी लीगल हेयर्स है, मतलब आप, आपके भाई बहन, ये हो गए बाकी के लीगल हेयर्स, तो इन सब के नाम रहेंगे, ठीक है, इन सब की सिग्नेचर रहेगी, इसमें आपकी माताजी की सिग्नेचर नहीं रहेगी, समझ गए। तो इंडेमनिटी जो आप बनाते हो उसमें माताजी की सिग्नेचर होती है, वो होती है in front of branch manager, उस पर आपको नोटरी नहीं करनी है, दो सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पे बनाना है, वो नोटरी नहीं करनी है। और जो डिस्क्लेमर होता है वो सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पे आपको करना पड़ता है नोटरी करके, ठीक है। तो इसमें बाकी आ, बाकी के लोगों के सिग्नेचर होते हैं डिस्क्लेमर में। ये हो गए डॉक्यूमेंट्स। और इसके साथ जो आपको जो भी क्लेमेंट है, मतलब क्लेमेंट हो गए और जितने भी वारस है, आप लीगल हेयर्स हो गए, मतलब क्लेमेंट बोले तो आपकी मम्मी होगी, बाकी के लीगल हेयर्स आप हो गए, आप सबके केवाईसी डॉक्यूमेंट लगते हैं, तो आधार कार्ड, पैन कार्ड सभी का लगेगा, ठीक है। ये हो गए डॉक्यूमेंट्स जो आपको लगते हैं। और इंडेमनिटी और डिस्क्लेमर कैसे बनाना है, इसका भी फॉर्मेट जो है वो दिया गया है, किस तरह से बनाना है ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद अभी ये हो गया पाँच लाख से कम, अगर पाँच लाख से ज़्यादा अमाउंट है तो उसके लिए एक दो एडिशनल डॉक्यूमेंट है कि ये जो इंडेमनिटी होती है उसमें श्योरिटी चाहिए। दो लोग ऐसे चाहिए रहेंगे जिनका आईटीआर वगैरह जो भरते हैं, उनको टैक्स रिसिप्ट वगैरह लगती है, उनकी श्योरिटी लगती है, ठीक है। श्योरिटी मतलब वो साइन करके देंगे, आ, वो जो भी आप इंडेमनिटी का बनाने वाले हो, फॉर्मेट जो इसमें दिया गया है उसके फॉर्मेट में श्योरिटी दो लोगों की लगती है, दो लोगों की सिग्नेचर चाहिए। तो एक विटनेस आपको लगेगा, इंडिपेंडेंट विटनेस, ठीक है, और आपको सौ रुपये के स्टैम्प पेपर पे लिख के लेना होता है। आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा ही क्योंकि अभी तक मैंने आपको फॉर्म भर के नहीं दिखाया है, तो आने वाले वीडियो में ये क्लियर हो जाएगा आपका डाउट भी। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें आपको बताऊंगा मैं कि ये फॉर्म कैसे भरना है डिसीज क्लेम का। तो फिर ठीक है, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।